Hello friends, welcome to ProTalent and I am Nitin Parmar. My dear students, आप सबका स्वागत है ऑन this third जून का करंट अफेयर का मॉड्यूल। करंट अफेयर के मॉड्यूल्स रेगुलरली फॉलो करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, specially at ProTalent, because we try to cover all those important news items fundamental develop करने के लिए आपके लिए बड़ा काम का है। ठीक है, जो जो भी स्टूडेंट्स फंडामेंटल डेवलप करना चाहते हैं उनको ये वीडियोस को रेगुलरली देखना चाहिए, इसकी नोट्स बनानी चाहिए और उसमें अगर कोई क्वेरी और क्वेश्चन आते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताने चाहिए। दोस्तों, करंट अफेयर में है ना आपका फोकस होना चाहिए फैक्ट के ऊपर। ठीक है, ओपिनियन या आपका इंटरप्रिटेशन एक लेवल तो है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है, पर क्योंकि स्कूल्स की पढ़ाई के द्वारा बहुत बार जो लोग अच्छे कम्युनिकेशन में होते हैं, जो बच्चे अच्छा कम्युनिकेट कर पाते हैं, उनका इंटरप्रिटेशन बड़ा अच्छा रहता है। पर बात सिर्फ इंटरप्रिटेशन की नहीं है, बात यहाँ पे फैक्ट की। फैक्ट क्या है और किस तरीके से फॉर्म हुआ, ठीक है, और उस फैक्ट का इंपॉर्टेंस क्या है वो समझना बहुत ज़रूरी है। और इसीलिए करंट अफेयर के मॉड्यूल के अंदर आपको फैक्ट के ऊपर ध्यान देना बिल्कुल ज़रूरी है। दोस्तों चलिए चालू करते हैं आज की कहानी। पहला मॉड्यूल हमारे सामने आ रहा है which is you can say about election. I am sure you have seen Lok Sabha में इलेक्शन चल रहा था, लोकसभा का इलेक्शन फर्स्ट जून को खत्म हो गया और उसके बाद ठीक है, अ, कुछ रिजल्ट आना चालू हुआ। किसका रिजल्ट आया? लोकसभा इलेक्शन का? ना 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 ना, वो तो कल आने वाला है। ठीक है, तो किसका इलेक्शन हुआ दोस्तों? लोकसभा के इलेक्शन के साथ साथ इंडिया में चार स्टेट का असेंबली इलेक्शन हुआ था। ठीक है दोस्तों, जब भारत का पहला इलेक्शन हुआ था नाइनटीन you can say fifty one fifty two के दौरान, तो ना सिर्फ लोकसभा का इलेक्शन हुआ, सभी स्टेट्स का भी इलेक्शन एक साथ हुआ था। और यही विचार के साथ वन नेशन वन इलेक्शन के बारे में बातें चल रही थी। आपको याद होगा एक कमेटी बिठाई गई थी वन नेशन वन इलेक्शन की, जहां पे लोकसभा और असेंबली का इलेक्शन एक साथ करने का प्लान किया जा रहा है। और उस कमीशन के जो हेड थे वो भारत के एक्स प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी, आपको पता होगा ना दोस्तों। तो इस बार जो इलेक्शन हुआ लोकसभा का, उसके साथ चार स्टेट का इलेक्शन भी हुआ, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश एंड सिक्किम, है ना। उनमें से दो स्टेट का रिजल्ट कल अनाउंस हो गया। कौन से दो स्टेट्स? अरुणाचल प्रदेश एंड सिक्किम, उनका रिजल्ट अनाउंस हो चुका। अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी ने क्लीन स्वीप निकाला, ठीक है, क्लीन स्वीप तो नहीं आया पर मेजोरिटी आया 60 में से 46। वाइल सिक्किम में सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा ने तो क्लीन स्वीप कर दिया, आउट ऑफ 32 सीट्स 31 सीट्स में वो जीत गए। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों ये जब कल इलेक्शन का काउंटिंग होगा, है ना, तो उस समय पे है ना इलेक्शन कमीशन का जो रोल होगा वो बहुत बड़ा होगा। और इसीलिए बीजेपी और इंडिया ब्लॉक ने इलेक्शन कमीशन को क्लियर कट जाकर बोला कि प्लीज ध्यान रखिएगा कि ये लोग इस पूरी प्रोसेस को अंडरमाइन ना कर दे।
ठीक है, कभी कभार है ना अंडरमाइन हो जाता है, लोग इस इंटीग्रिटी के ऊपर, इस इलेक्टोरल प्रोसेस के इंटीग्रिटी के ऊपर सवाल पैदा करते हैं, और ऐसा ना हो और उसमें इलेक्शन कमीशन फेयर वे में काम करे और फेयर वे में काम करते हुए दिखे, है ना, वो बताने की कोशिश है ना करी जाएगी कल। बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंश्योर प्रॉपर काउंटिंग नॉर्म्स। ध्यान रहे काउंटिंग सही तरीके से करना वो तो इंपॉर्टेंट पार्ट है ही, पर काउंटिंग सही तरीके से हो रहा है वो दिखाना भी उतना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए बढ़िया। ठीक है, अब जब हम बात कर रहे थे <clears throat> लोकसभा का इलेक्शन और लेजिस्लेटिव असेंबली का इलेक्शन, वहां से एक बड़ा मजेदार सा कनेक्शन डेवलप हो रहा है, क्योंकि अभी-अभी है ना सैटरडे को तेलंगाना ने अपना तेलंगाना फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट किया एंड उसके करीबन 10 साल कंप्लीट हुए, और इसकी वजह से we have to discuss one very important part. Bharat में अलग-अलग स्टेट का फॉर्मेशन कब कब हुआ, किस वजह से हुआ। जब देश आज़ाद हुआ तो हमने जो अलग-अलग स्टेट बनाए थे उनमें कैटेगरी थी state A, category A that is state A, state B category and then state C category. इस तरीके से डिवीजन था। आज के समय पे जो आपको नाम दिख रहे थे गुजरात, महाराष्ट्र, ठीक है, आंध्र प्रदेश, ये उस समय पे नहीं थे, ठीक है, है ना, उस समय पे नहीं थे। तो अब ये बना कैसे? तो दोस्तों है ना, सबसे पहले लड़ाई चालू हुई 1956 में कि लैंग्वेज के बेसिस के ऊपर स्टेट को रीऑर्गेनाइज किया जाए, और इसमें आंध्र प्रदेश वाज अ लीडर, और फर्स्ट नवंबर 1956 में ना सिर्फ आंध्र प्रदेश बट बहुत सारे और स्टेट भी लैंग्वेज के बेसिस के ऊपर बने, ठीक है, आंध्र प्रदेश, केरला, ठीक है, है ना, कर्नाटका, ये सब अलग-अलग तरीके से बने, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने एक मजेदार सा लिस्ट है विच इज टॉकिंग अबाउट कि अलग-अलग स्टेट इंडिया के कब कब फॉर्म हुए। Let's talk about Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh में भी तो इलेक्शन हुआ ना दोस्तों, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश डे ट्वेंटी फरवरी 1987 को मनाया जाता है। दोस्तों Arunachal Pradesh got separated from Assam. Initially it was part of North Eastern Frontier Province का पार्ट था, और उसके बाद में उसको रीऑर्गेनाइजेशन किया गया और बना Assam got formed on second December, ठीक है, 1950 में, है ना, जब देश बना तो ये जो आसाम था उसको हमने स्टेट ऑफ आसाम बना दिया था। दोस्तों ये जो सबसे पहला इसका जो ज्वाइनिंग था, है ना, अहोम किंगडम 1228 को अहोम किंगडम एस्टेब्लिश हुआ था, और वो अहोम किंगडम के बाद इस आसाम को हमने नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस की तरीके से क्रिएट करा, और उसी नॉर्थ फ्रंटियर You can say North East Frontier Province के द्वारा अलग अलग स्टेट बने। Bihar got formed on twenty second March, ठीक है, है ना, that is in 1950। Chhattisgarh got formed on first of November, note करना, फर्स्ट ऑफ नवंबर 2000। फर्स्ट नवंबर 2000 को तीन स्टेट्स बने थे, ठीक है, छत्तीसगढ़, झारखंड, ठीक है, and one more, if you know that please tell me, है ना, that's very important. Chhattisgarh, Jharkhand and one more, that's what you have to tell me. Goa, Goa got separated, ठीक है, in a very interesting way. Goa का लिबरेशन करना पड़ा था पोर्चुगल के हाथों से, तो एक वॉर लड़ी थी हमने, सो उसका एक लिबरेशन डे आया नाइनटीन्थ दिसंबर 1961, ऐसा गोवा लिबरेशन डे। और वो लिबरेशन डे पे दीव, दमन और गोवा को हमने सेपरेट करा और बाद में उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया। And then later on on thirtieth November 1987 we made full fledged state of Goa. Gujarat got formed from, you can say, Bombay state. Bombay state में से कुछ पार्ट निकला, plus state of Kathiawar and state of Saurashtra को जोड़ दिया गया और ये बन गया आपका गुजरात। फर्स्ट मई 1960, है ना, गुजरात दिवस मनाया जाता है और महाराष्ट्र दिवस भी उसी समय पे मनाया जाता है। Haryana day celebrated on first November 1966, it got separated from Punjab. Punjab से हरियाणा, हिमाचल एंड पंजाब, ये तीन स्टेट्स बने थे, ठीक है। So this is Haryana, Himachal. Jharkhand got formed in the year 2000, fifteenth November. Karnataka got formed on first November 1956. Kerala also on the language basis first November 1956 reorganize हुआ। महा Madhya Pradesh also got reorganize in 1956. Madhya Pradesh में विंध्य विंध्य भारत, मध्य भारत और सेंट्रल प्रोविंस को इकट्ठा करके ये पूरा एक नया स्टेट बनाना पड़ा था। Maharashtra got formed on first May 1960। अभी हमने देखा गुजरात वाला पार्ट, उसके साथ ये connected. Manipur got formed from again state of Manipur act 1971, ठीक है, और 1972 में इसको अलग से स्टेटहुड हमने दे दिया। Meghalaya got statehood on 21 January 1972, Assam reorganisation से बना था, ठीक है, and then Mizoram on 20 February 1987, ठीक है, सेम फर्स्ट दिसंबर 1963 नागालैंड, ठीक है, ये सब बने थे आपके। ओडिशा फॉर्म हुआ था, है ना, that is in 1936, first April को ये ओडिशा डे मनाया जाता है। याद रहे 2011 में उड़ीसा नाम से हम पहुंचे ओडिशा पे। आज जो नाम है ओडिशा वो दैट केम फ्रॉम उड़ीसा, ठीक है, है ना। ओरिजिनली नाम क्या था? उड़ीसा।
पंजाब हमने बात करी आपके साथ रीऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, पंजाब, हिमाचल एंड हरियाणा, है ना। इसीलिए पंजाब का जो कैपिटल है वही हरियाणा का कैपिटल है, याद है ना आपको दोस्तों? क्या नाम है उसका? चंडीगढ़। चंडीगढ़ का जो पूरा सिटी बनाया था वो सिटी एक फ्रांस आर्किटेक्ट ने बनाया था, है ना, फ्रेंच आर्किटेक्ट थे। उन आर्किटेक्ट का नाम बताएंगे दोस्तों आप, अगर आपको याद हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, that's very important. Rajasthan got formed on thirtieth March, ठीक है, 1956। वंस अगेन that reorganisation का तरीका। सिक्किम सिक्सटीन्थ मई 1975, तमिलनाडु 18 जुलाई इन 1969, ठीक है। State of Tamil Nadu was renamed from Madras state in 1969, ठीक है दोस्तों। उसके पहले वो, अ, स्टेट ऑफ मद्रास था, स्टेट ऑफ मद्रास में से आंध्र प्रदेश बन गया, केरला बन गया, ये सब अलग-अलग स्टेट बन गए ना। तो उसके बाद जो बचा उसका नाम दे दिया इन्होंने Tamil Nadu. Telangana got formed in 2014, that's the newest state to be formed, और उसके आज दो हज़ार, you can say चौबीस में 10 साल हो चुके हैं। Is that comfortable? Great. Tripura got formed on 21st January 1972. Uttar Pradesh, ठीक है, 1950 में रीऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बना था, दिल्ली टेरिटरी में से, ठीक है, कुछ पार्ट ऐड करके ये United Province of Agra on Awadh को, जिसको United Province of Government of India बोलते थे, उसमें आ गया। Uttarakhand got separated from you can say Uttar Pradesh. So this was a third state जो मैंने आपको बताया, 2000 में तीन स्टेट बने थे, Chhattisgarh, Jharkhand and Uttarakhand, and then West Bengal got formed on fifteenth of April. Clear है दोस्तों? ये पूरा जानकारी आपको होना चाहिए, ठीक है। आपको एग्जैक्टली ये सब ईयर, ईयर याद नहीं रखने हैं, पर आपको एक बार आपकी आंखों के सामने से ये नंबर चले गए तो over a period of time you will be in a position to understand कि इसको कैसे अप्लाई करना है। Is that very clear? चलो बढ़िया। India is going to participate in two very important military exercises. One of them is known as Exercise Red Flag. Exercise Red Flag USA के द्वारा दो साल में से ए, दो साल में एक बार ये एक्सरसाइज करी जाती है, and that exercise is for Air Force. While RIMPAC, which is called Rim of Pacific Exercise, क्या बोलते हैं उसको? RIMPAC, Rim of Pacific Exercise, RIMPAC, है ना, जो यूएसए करता है, और ये you can say बड़ा important, one of the largest maritime exercise है। तो इसमें पार्टिसिपेट करता कौन है भैया? इसमें नेवी पार्टिसिपेट करता है। रिमपैक में नेवी, रेड फ्लैग में एयरफोर्स, और इंडिया की तरफ से ये पार्टिसिपेशन होगा। रेड फ्लैग में इंडिया का राफाल वहां पे अच्छा काम करेगा। देखेंगे राफाल किस तरीके से वहां पे सक्सेसफुली अपने करतब दिखा पाता है। राफाल प्लेन हमने फ्रांस से खरीदे थे, आपको याद होगा, ये सुनो, फ्रांस से खरीदे थे। और rim of Pacific Ocean Pacific exercise में आईएनएस शिवालिक पार्टिसिपेट करने वाला है। क्या पार्टिसिपेट करने वाला है? INS Shivalik, very important you can say vessel of India. Okay, याद रखिएगा दोस्तों, रेड फ्लैग में हमारे था, हमारे पास ये जो, अ, राफाल आएगा, राफाल के साथ साथ वो एयर टू एयर फ्यूल भरने वाला व्हीकल हमारे पास है, फिर एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, ये सब करतब वहां पे दिखाएंगे। बड़ा महत्वपूर्ण होता है, अच्छा होता है, इसको जानना बिल्कुल जरूरी है। चाइना की तरफ से एक बड़ा महत्वपूर्ण, चाइना की तरफ से एक बड़ा महत्वपूर्ण इवेंट हुआ जो हमें जानना बिल्कुल जरूरी है। स्पेस रिलेटेड ये एक्टिविटी हुई। चाइना का है ना, अ, एक मिशन है जिसका नाम है चेंग ई सिक्स। क्या नाम है उसका दोस्तों? चेंग ई सिक्स, ठीक है, जो लॉन्च किया गया था मई महीने में, है ना, और उसके बाद आज मतलब जब न्यूज आया कि उसने फार साइड ऑफ मून में सक्सेसफुली लैंड करा। मिशन का नाम है चेंग ई सिक्स। ऑब्जेक्टिव क्या है इस मिशन का? इस मिशन का ऑब्जेक्टिव है कि मून की प्रॉपर स्टडी करना। और करेंगे कैसे? मून पे जाएंगे, मून के फार साइड ऑफ मून से हम कुछ सैंपल कलेक्ट करेंगे और वापस अर्थ पे लेकर आएंगे, ठीक है। That is the idea, that is the idea. Chang'e six lunar probe है, सक्सेसफुली संडे को ये फार साइड ऑफ मून में लैंड कर गया, है ना, टू कलेक्ट द सैंपल, ठीक है। This is the latest you can say leap from Beijing, है ना, जो काफी समय से स्पेस प्रोग्राम कर रहा है, ठीक है। It is south pole, you can say Aitken basin, क्या जगह का नाम है? एटकेरी बेसिन के ऊपर ये वहां पे लॉन्च हुआ। दोस्तों फार साइड ऑफ मून में जाने की क्यों जरूरत पड़ती है? फार साइड ऑफ मून को डार्क साइड भी बोलते हैं, ठीक है, है ना, और ये अर्थ को दिखता नहीं है। Earth can not be seen due to moon being tidally locked, है ना, टाइडल समय पे वो सन के पीछे चला जाता है, we are not able to see it. It is a thicker crust, ज्यादा क्रेटर होते हैं, और वहां से जो सैंपल लेकर आएंगे तो हमें पता चलेगा कि मून का ओरिजिन क्या है, उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ। तो ये सब नया नॉलेज हमारे लिए क्रिएट करेगा। चेंग ई सिक्स मिशन 53 डेज का होगा। वो पहले मून के ऑर्बिट में गया, मून के ऑर्बिट के बाद वो मून पे लैंड हुआ। मून पे कहां पर लैंड हुआ? साउथ पोल। साउथ पोल को बोलते हैं एटकेन बेसिन। क्या बोलते हैं उसको? एटकेन बेसिन। वहां पे वो लॉन्च हुआ, वहां पे वो गए जाएगा और उसके बाद वहां से सैंपल कलेक्ट करेगा, ड्रिल करके निकालेगा वो सैंपल, और वो सैंपल लेने के बाद वो वापस अर्थ पे आएगा। This is going to be one of the wonderful thing. China is the only country in the world to achieve this soft landing on the far side of moon. That's very important, है ना। 2019 में इन्होंने चेंगी 4 लॉन्च करा था।
Mexico is going to get their first woman president. Election अभी कंप्लीट हुआ दोस्तों, आपको याद होगा 2024 का इलेक्शन, 2024 का साल पूरे वर्ल्ड में it's a year of election, सब जगह पे इलेक्शन हुआ। India में तो अभी खत्म ही हुआ, यस नो, इंडोनेशिया, रशिया, ठीक है, पाकिस्तान, बांग्लादेश या मैक्सिको, उधर you can say आपका, अ, ताइवान, ठीक है, और ये, अ, आपका साउथ अफ्रीका, बहुत सारी जगह पे इलेक्शन। यस नो, तो 2024 का election, Mexico is going to get their first woman president. दो you can say women है, है ना, एक है Claudia Sheinbaum, that is one, and second is Xochitl Galvez, है ना। इन दोनों में से कोई एक बनने वाला है, एक दो दिन में हमें पता चल जाएगा। सिमिलरली साउथ अफ्रीका में, है ना, इलेक्शन हुआ। साउथ अफ्रीका की जो रूलिंग पार्टी है एएनसी, ठीक है, है ना, उनका, अ, अ, मतलब, अ, डिस्मल परफॉर्मेंस रहा and everyone is talking about कि भैया यहाँ पे कहीं ना कहीं, है ना, अ, जो भी ताकतवर पार्टी होती है इनको ये चीज़ समझना ज़रूरी है कि कभी भी उनका तख्ता पलट सकता है, ठीक है। सो करंट प्रेसिडेंट है सिरिल रामाफोसा, क्या नाम है उनका? सिरिल रामाफोसा, ठीक है। उनकी पार्टी खत्म होने वाली है ऐसा लग रहा है, और इनके सामने शायद एक कोएलिशन बने और शायद जैकब जुमा की पार्टी, जो पुराने प्रेसिडेंट है जैकब जुमा, वो आ सकते हैं, ठीक है। Is that very clear to everyone? Great. चलिए साउथ अफ्रीका इंपॉर्टेंट। चलिए इसके साथ साथ एक और चीज़ मुझे बता दीजिए कमेंट बॉक्स में अगर आपको पता हो तो, आ, साउथ अफ्रीका के कितने कैपिटल्स हैं और वो कैपिटल्स के नाम बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चाइना और ताइवान का जो झगड़ा है, हमने आपके साथ बात करी थी, ये आपका चाइना है और ये आपका ताइवान है। ताइवान का कैपिटल है ताइपेई। ताइवान में अभी इलेक्शन हुआ और वहां पे चांग लाई ते करके नए प्रेसिडेंट आए, ठीक है। और चाइना और ताइवान का झगड़ा बहुत पुराना है, 1950 के ज़माने से है, जब चाइना से, है ना, अ, चियांग काइशेक करके एक भाई साहब थे, उन्होंने चा-, चाइना में जब वो रूल करते थे और उनके सामने एक रिवॉल्ट हुआ जो माओ जेडोंग ने किया, वो रिवॉल्ट के दौरान चियांग काइशेक भागकर ताइवान चले गए और वहां पे उन्होंने नया कंट्री बनाया जिसको उन्होंने रिपब्लिक ऑफ चाइना ही बोल दिया और वहीं से पूरे चाइना में राज करते थे, ठीक है। तो ये था ताइवान, बराबर है। ताइवान काफी समय से अपने आप को इंडिपेंडेंट मानता है। चाइना बोलता है Taiwan is not independent, it's in our control, ठीक है, ये बात रहती है। चाइना को, सॉरी, ताइ-, ताइवान को सपोर्ट बहुत सारे वेस्टर्न कंट्री करते हैं, one of them is America.
पर चाइना, ये जो आपके सामने रेड डॉट्स दिख रहे हैं ना, रेड लाइंस दिख रही है, है ना, इसको बोलते हैं नाइन डैश लाइन। क्या बोलते हैं इसको? नाइन डैश लाइन, ठीक है। ये चाइना मानता है हिस्टोरिकली कि यह जगह उसकी है और उस एरिया में आने वाले सब स्प्राटली आइलैंड हो या पारासेल आइलैंड हो या वहां पे you can say Senkaku island हो या ऐसा कोई भी ग्रुप ऑफ आइलैंड हो, तो चाइना बोलता है मेरा है। और इसलिए ताइवान का इंडिपेंडेंस इनको कतई पसंद नहीं है। डोंग जून चाइना के डिफेंस मिनिस्टर है, उन्होंने शांग्रीला डायलॉग जो सिंगापुर में चल रहा है वहां पे उन्होंने ये बोला that China is ready to forcefully stop Taiwan independence. That's very crucial, है ना। और ताइवान अभी भी बोलता है हम तो इंडिपेंडेंट रहेंगे और हम यही कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा झगड़ा है, जैसे यूक्रेन और रशिया का झगड़ा लंबे समय तक चल रहा है, उसी तरीके से चाइना और ताइवान का झगड़ा लंबे समय तक चलने वाला है, ठीक है। दोस्तों, इजराइल और गाजा का जो इश्यू है, है ना, उसके ऊपर एक नया डेवलपमेंट आपको पता होगा, 7 अक्टूबर 2023 को, अ, गाजा की तरफ से हमास नाम के एक टेररिस्ट ग्रुप ने, अ, इजराइल के ऊपर अटैक कर दिया। उसके बाद 8 अक्टूबर इजराइल ने एक से, अ, गाजा के ऊपर कंटिन्यूअस अटैक करने लगे और इस हद तक करने लगे कि आज पूरा वर्ल्ड इसके खिलाफ हो, हो, होने लगा है, ठीक है। बाइडेन ने, जो बाइडेन ने एक ट्रूस प्लान अनाउंस किया है कि भैया चलो हम आप दोनों के साथ एक अग्रीमेंट करते हैं, ठीक है, कि अब आप इसको सीज फायर कर दीजिए, शांति कर दीजिए, ट्रूस कर दीजिए। ट्रूस का मतलब शांति, सीज फायर का मतलब ये झगड़ा बंद कर दीजिए दोस्तों, ये सुनो, ये झगड़ा बंद कर दीजिए। ये जो बाइडेन साहब ने एक प्लान प्रेजेंट करा। इजराइल बोलता है I agree on this plan with certain condition. Condition number 1, सबसे पहला, मेरे जितने भी हॉस्टेजेस आपने पकड़े हैं हमास ने, सबको रिलीज करिए, ठीक है। एंड नंबर 2, मैं टेम्पररी ट्रूस करूंगा, पर मेरे मन में अभी भी क्लीन ये बात है that we want to completely destroy Hamas. हमें हमास को पूरा डिस्ट्रॉय करना है। हमास एक टेररिस्ट ग्रुप है इसराइल की तरफ से, ऐसा उनका मानना है, और ये हमास गाजा में पूरा कंट्रोल करके पॉलिटिकल पार्टी के तरीके से बैठा हुआ है और, हाँ, इसराइल के मुताबिक ये बड़ा प्रॉब्लम है। ये सुनो, कतार और यूएई इस बात को डिस्कस कर रहे हैं और इसराइल बोलता है, ठीक है, that is हम इस बात को एक्सेप्ट करेंगे, इस फ्रेमवर्क को एक्सेप्ट करेंगे विद अ कंडीशन। हमारे मन में यही प्लान है, ठीक है। इजिप्ट ने इजराइल को कहा कि प्लीज राफा से आप विड्रॉ कर दीजिए, ठीक है, है ना, ताकि, है ना, राफा से आप विड्रॉ कर दीजिए ताकि हम वहां पे इजिप्ट के रास्ते से गाजा में एड हम देने लगे, वहां पे जो लोग फंसे उनको मदद करें। तेल अवीव में भी नेतन्याहू गवर्नमेंट के खिलाफ काफ़ी प्रोटेस्ट होने लगे हैं, है ना, काफ़ी प्रोटेस्ट होने लगे हैं। हाँ, ये अपना मालदीव्स, मालदीव्स ने भी एंट्री ऑफ इसराइल बैन कर दिया है कि भाई इसराइल पासपोर्ट वाले लोगों को हम मालदीव्स में एंट्री नहीं देने वाले। तो अब धीरे धीरे एक तरीके से इसराइल के ऊपर काफ़ी प्रेशर बिल्डअप होने वाला है, ठीक है। दोस्तों इलेक्शन खत्म हुआ है ना, और उस समय पे मोदी साहब पहुंच गए थे, ठीक है, कन्याकुमारी, और वहां पे उन्होंने 45 आवर्स का मेडिटेशन किया। मेडिटेशन करने के बाद अब ये फेलो इंडियंस को ये मैसेज भेज रहे हैं, है ना। मुझे लग रहा है कि मोदी साहब अपनी बातों में थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी बातें कर रहे हैं। उन्होंने ये जो पूरा मैसेज लिखा उसमें शुरुआत करा my fellow Indian से, और उसके बाद पूरे पैसेज में उन्होंने इंडिया वर्ड यूज ही नहीं करा है, उन्होंने वर्ड यूज करा भारत। तो भैया उनको कॉन्ट्राडिक्टरी क्यों करना चाहिए, भारत, भारतीय वर्ड लिखते ना, ठीक है, है ना। अब उनका कहना है we need to dream new dreams, नए सपने सपने के तरीके से देखने पड़ेंगे। क्या बोला उन्होंने इस पूरी स्पीच में? उन्होंने कहा 2024 में लोकसभा का इलेक्शन जो कंप्लीट हुआ that is termed as festival of democracy, ठीक है। और ये जो उन्होंने जर्नी देखी है ना, जो उन्होंने मेरठ से चालू करी और फाइनली होशियारपुर में एंड करी और बाद में वो कन्याकुमारी में जाकर मेडिटेशन करे। उन्होंने कहा कि यह पूरा जर्नी एक इमोशनल जर्नी रहा हमारे लिए। साथ में मैंने जब कन्याकुमारी में तीन दिन स्पेंड करा तो मेरे लिए ये स्पिरिचुअल जर्नी भी हो गई। And I am I I get inspired by Swami Vivekananda, ठीक है। तो मुझे इस इलेक्शन के दौरान जो जो भी मैंने बातें करी तो भारत के ब्राइट फ्यूचर के लिए मुझे एक जो डिटैचमेंट चाहिए था वो मुझे मिल गया। Kanyakumari is symbolising national unity because Kanyakumari में दो इंपॉर्टेंट की फिगर्स का मेमोरियल है। पहला memorial is of Swami Vivekananda, number two memorial is Saint Thiruvalluvar, ठीक है। तिरुवल्लूर का वहां पे एक इनसे स्टेच्यू है, ठीक है। Kanyakumari is a historical and ideological confluence में आया है क्योंकि वहां से एक नेशनल थॉट एस्टैब्लिश हुआ और इसीलिए कन्याकुमारी एक मैसेज देता है यूनिटी का, एक मैसेज देता है नेशन बिल्डिंग का। वही स्वामी विवेकानंद जी ने भी यही मैसेज दिया था। उन्होंने एक मैसेज दिया था कि भाई एक भारत का एक मिशन है, एक पर्पस है और एक डेस्टिनी है। वही डेस्टिनी को पे इंडिया को लेके जाना है, ठीक है। और फिर उन्होंने कहा कि भारत पूरे वर्ल्ड को एक ग्लोबल इंस्पिरेशन देने की कोशिश कर रहा है। प्राइमरली ड्यूरिंग कोविड हमने ग्लोबल इंस्पिरेशन तो दिया ही दिया। हमारा जो गवर्नेंस मॉडल है पॉवर्टी रिडक्शन का, डिजिटल एम्पावरमेंट का, ये पूरे वर्ल्ड को एक एग्जांपल देने की कोशिश कर रहा है। आज भारत पूरे ग्लोबल में एक अपना सिग्निफिकेंस दे रहा है और साथ में एक ग्लोबल साउथ के लिए अपना पोजीशन एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। मोदी साहब अर्ज कर रहे हैं पूरे सभी सिटीजन्स को कि स्टेप फॉरवर्ड करिए, नए सपने देखिए, ठीक है, एक डेवलप विकसित भारत के लिए आगे बढ़िए, ये वो सपने दिखा रहे हैं, ठीक है। He is emphasizing the need for reforms in all aspects of life, aligning with global aspirations, ठीक है। उन्होंने एडवोकेट करा स्पीड चाहिए, स्केल चाहिए, स्कोप चाहिए एंड स्टैंडर्ड्स ऑफ डेवलपमेंट चाहिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। Combining ancient values with modernity, overcoming negativity for success, that's a very crucial part, ठीक है। भारत की कैपेबिलिटीज बढ़ाने के लिए, ठीक है, उसकी बिलीफ को हमें, उसके बिलीफ में हमें विश्वास रखना पड़ेगा और फ्यूचर जनरेशन को इस विश्वास के साथ जुड़ाना पड़ेगा, ठीक है। और उन्होंने लो, लोगों को यही बोला कि भैया स्वामी विवेकानंद ने जिस तरीके से एक नेशन के लिए डेडिकेशन की बात करी थी, उठो, जागो, इकट्ठा हो और जब तक आपका काम खत्म ना हो तब तक रुकना नहीं है, वही मोदी साहब ने कहा विकसित भारत के लिए उठो, जागो, इकट्ठा हो और देश के लिए काम करें। बहुत यूनिक चीज है मोदी साहब के लिए। मैं बताना चाहूंगा इस मुद्दे पे कि जब इलेक्शन में बात करते हैं, इलेक्शन के दौरान तो इतना ज्यादा देश को डिवाइड करने में बात करते हैं, है ना, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी के सामने उनको अपने आप को अलग दिखाना है, तो वो इतना डिवाइसिव बातें करते हैं। और जैसे ही इलेक्शन खत्म होता है ना, देश की यूनिटी के ऊपर बात, इक्वालिटी की बातें बड़ा जरूर करते हैं। दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग, है ना, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। बड़ा आ, मतलब दो तरफी बातें तो इन्हीं से सीखनी पड़ती है। चलिए great, so with this I am closing today's module, ठीक है। आज का मॉड्यूल हम यहाँ पे समाप्त करते हैं। बड़ा मज़ेदार सा मॉड्यूल रहा, बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हमें यहाँ से जानने को मिली। I am sure you must have learn it well. Great दोस्तों, अगर आपको ये पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, tell to large number of people to be part of ProTalent. Okay, thank you and all the best.